Hello everyone, welcome to TarunIAS Academy. This side Saumya. स्वागत करते हैं आप सभी का TarunIAS Academy में। जी हाँ, Manipur में High Alert जारी हो चुका है। Manipur में जो है High Alert है, रेड अलर्ट जारी है। हुआ क्या है, आइए विस्तार में जो है इस ओवरऑल वीडियो को कवर करते हैं, डिटेल आपको सभी को बताएंगे। बट फिलहाल टॉप स्टोरीज में यहाँ पर ये खबर जो है वो बनी हुई है। हुआ क्या है, कहानी को बिल्कुल शुरू से समझते हैं। दरअसल Manipur में तीन मेजर ट्राइबल कम्युनिटीज रहती हैं, ठीक है। तो मिटी पीपल रहते हैं, जो कि आप कह सकते हैं कि जो sixty eight percent of the population है वो मिटीज़ की है, ठीक है। उसके बाद आपके नागा रहते हैं और kuki रहते हैं। तो रेस्ट ऑफ दी जो बचे हुए हैं तो वो नागा और kuki और अदर ट्राइबल पीपल रहते हैं। बात यह है कि हाल फिलहाल में ही एक हाई कोर्ट का डिसीजन आता है कि जो शेड्यूल्ड ट्राइब का रिजर्वेशन स्टेटस है, यानी कि आरक्षण है, उस आरक्षण की खिड़की के अंतर्गत मिटी पीपल को भी आरक्षण दिया जाना चाहिए। अब आरक्षण का ये फैसला आता है और जो है ड्रिफ्ट शुरू हो जाती है। जो kuki पीपल हैं, जो kuki ट्राइबल कम्युनिटी है, वो साफ तौर पर कहती है कि मिटी ट्राइबल कम्युनिटी को जो है ये रिजर्वेशन नहीं मिलना चाहिए। क्यों? क्योंकि मिटी ट्राइबल पीपल ऑलरेडी जो है, जो स्टेट है Manipur, मेजॉरिटी जो है वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, यानी कि साठ पैंसठ परसेंट जो है Manipur में जो जनसंख्या है वो मिटीज़ की है। जो भाषा, जिस भाषा का जो है मिटी पीपल इस्तेमाल करते हैं वो भी eighth constitutional, eighth schedule of the constitution में मेंशन है, यानी कि संविधान के हिसाब से उसको मान्यता मिली हुई है। अगर देखेंगे साठ एमएलए Manipur से सेलेक्ट होते हैं तो साठ में से चालीस जो हैं वो मिटी ट्राइब से ही आते हैं, यानी कि हर तरीके से मिटी ट्राइब जो है वो आगे है, ठीक है, फॉरवर्ड एरियाज में रहते हैं और फाइनेंशियली स्ट्रांग है, कनेक्शन वाइज स्ट्रांग है, यानी कि और जो है कुल मिला के इसी कारणवश मिटी और मिटीज़ का, यानी कि kuki पीपल का कहना है कि मिटीज़ को रिजर्वेशन यानी कि आरक्षण का जो लाभ है वो नहीं मिलना चाहिए। तो ये बात जो है वो क्लियरली उनके द्वारा कही गई है। अब जैसे ही जो है यहाँ पे ये बात कही गई तो मिटी के लोगों ने भी अपना जो पक्ष था वो सामने रखा। उन्होंने कहा कि नहीं भाई, ये तो जो है बिल्कुल गलत है, और ये तो जो है kuki ट्राइब के जो लोग हैं ये बिल्कुल गलत कह रहे हैं, इनको ऐसा नहीं कहना चाहिए। अब अपने पक्ष में जब उन्होंने फैसला रखा, अपने पक्ष को जब उन्होंने डिस्क्राइब किया, तो मिटी पीपल ने यही कहा कि देखिए हमारी जो पॉपुलेशन है, हमारी जो जनसंख्या है वो दिन प्रतिदिन घटती जा रही है। पहले जो है हम 68% पॉपुलेशन को ऑक्यूपाई करते थे Manipur की, बट हाल फिलहाल में हम जो है 58% पे आ गए हैं, यानी कि बहुत तेज़ी से, बहुत जल्दी से हमारी जनसंख्या जो है, हमारे मिटी लोगों की जो जनसंख्या है वो दरअसल घट रही है, यानी कि कम हो रही है। अब ना सिर्फ इतना, उन्होंने कहा कि जो लैंड जो लैंड ऑक्यूपाई की हुई है मिटी लोगों ने, वो भी घट रही है, यानी कि ओवरऑल आर्थिक रूप से भी हम लोग कमज़ोर हो रहे हैं, ठीक है। उसके बाद उन्होंने कहा कि विकास के क्षेत्र में अगर आप देखोगे, डेवलपमेंटल एरियाज़ में अगर आप देखोगे, तो वहाँ पर भी जो है हमको आप जो हमारा फेस है वो आपको डिक्लाइनिंग मिलेगा। तो इसी चक्कर में जो है, यानी इसी के चलते जो है हमें सपोर्ट करना ज़रूरी है, वरना हम जो है बेहद ज़्यादा खतरे में आ सकते हैं। ये बात जो है खुद मिटी पीपल ने, यानी कि मिटी कम्युनिटी के लोगों ने कही। तो हमें जो ये आरक्षण दिया जा रहा है ये बिल्कुल सही है, हमें इसकी ज़रूरत है। तो साफ तौर पे जो आरक्षण का लाभ है वो हमें मिलना चाहिए, ये बात मिट्टी के लोगों ने कहा। अब उसके बाद जो है एक आप कह सकते हो कि जब नागा के लोगों को और kuki के लोगों को ये पता चलता है तो कहानी जो है एक अलग ही मोड़ पर मुड़ जाती है। अब आप कहेंगे कि मैम ऐसा क्या हो जाता है कि जो है ऐसा क्या करते हैं kuki ट्राइब के लोग जिससे कि ये Manipur में जो है कंटिन्यूस वायलेंस बढ़ता ही जा रहा है, ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। ऐसा kuki के लोगों ने क्या किया है? क्या कोई जो है इन्होंने आ, कोई हिंसा करी है या कोई रैली निकाली है या कोई लॉ पारित किया है, तो ऐसा क्या हुआ है? तो आ, सुनकर जो है काफ़ी ज़्यादा हैरान तो होगा आप लोगों को, बट यही सत्य है, क्या कर सकते हैं। तो हुआ क्या है कि जो kuki के लोग हैं उन्होंने ड्रोन अटैक कर दिया। जी हाँ, ड्रोन के द्वारा, ड्रोन एक अनमैन्ड एरियल व्हीकल के द्वारा जो है वो अटैक किया, यानी कि kuki के लोगों के द्वारा जो है वो मिट्टी के लोगों पर अटैक किया गया। जिस अटैक में अब अपने आप में ये काफ़ी ज़्यादा हैरानजनक हैरानजनक जो है अटैक है। इस अटैक में एक तो इस अटैक में एक तो ये पता चलता है कि कैसे टेक्नोलॉजी का जो है वो दुरुपयोग हो सकता है, यानी कि मिसयूज़ जो है वो टेक्नोलॉजी का किया गया। कहाँ ड्रोन को अगर हम कृषि क्षेत्र, एग्रीकल्चर क्षेत्र में जो है यूज़ करते हैं तो ड्रोन जो है काफ़ी ज़्यादा लाभदायक साबित होता है और फसलों को बढ़ाने के लिए, स्मार्ट एग्रीकल्चर को डेवलप करने के लिए, एक नए दौर के एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने के लिए मिट्टी यहाँ पे जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित हो सकती है।
बट वहीं अगर उसका दुरुपयोग होना शुरू हो जाए, अगर वो गलत तरीके से इस्तेमाल हो, तो उसका जो है काफ़ी ज़्यादा खामियाजा भी होता है। और यहाँ पे वही खामियाजा हमने देखा, ड्रोन टेक्नोलॉजी को गलत तरीके से इस्तेमाल किया, लोगों को मारने के लिए जो है इस टेक्नोलॉजी का कुल मिला के इस्तेमाल होता है। अब इतना ही नहीं, इस पूरे अटैक में जो है भारी नुकसान होता है, यानी कि छः लोग जो हैं मिट्टी के वो मारे जाते हैं। अब देखिए, ट्राइबल्स में अगर हर एक पर्सन की भी डेथ होती है तो ये भी बड़ी बात होती है, क्योंकि उनकी जनसंख्या बहुत लिमिटेड होती है। तो आप सोचिए छः लोग जो है वो मिट्टी के मारे गए और बीस से ज़्यादा लोग घायल हुए, गंभीर रूप से वो घायल हुए उस ड्रोन अटैक से। अब जब ये बात फैली और ये बात जो है वो मीडिया में आई तो सरकार काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हुई। क्यों? क्योंकि नेगोशिएशन जो है वो kuki और मिटी लोगों में और सरकार जो है वो कंटिन्यूस नेगोशिएशन का एफर्ट्स डाल रही है। बट नेगोशिएशन करने के बाद भी अगर वॉयलेंस फैलता है तो यहाँ पे फिर ये चीज़ जो है बिल्कुल गलत हो जाती है। तो जिन्होंने ये ड्रोन अटैक किया उनके ऊपर स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट एक्शन जो है वो लेने की बात की गई। बट यहाँ पे अब ये जो पूरा वॉयलेंस हो रहा है manipur में, अब ये और ज़्यादा आप कहोगे कि बढ़ चढ़कर जो है ये एक तरीके से और ज़्यादा घातक बनता जा रहा है। तो अब ऐसा क्या हो रहा है, आइए आपको बताते हैं। सुर्खियों में फ़िलहाल के लिए है, Manipur on security alert after 900 Kuki militants infiltrate from Myanmar. Don't take the intelligence report lightly. India's Manipur on high alert over influx of 900 militants from Myanmar. With reports of Kuki militants entering, ministers' aide being kidnapped, Manipur on high alert. यानी कि अब आप समझ ही गए होंगे कुल मिला के बात क्या है। 900 kuki के जो मिलिटेंट्स हैं, जी हाँ, वो myanmar से भारत के अंदर घुस आए हैं और वो भी इलीगल तरीके से। यानी कि kuki के लोग जो है अब वो बड़ा अटैक लॉन्च कर सकते हैं मिटी के लोगों पर। Manipur जो है फिलहाल काफ़ी ज़्यादा High Alert Manipur में जारी हो चुका है। यही नहीं, अब जैसे ही जो है पहले ड्रोन अटैक हुआ था उसके बाद ही इंटरनेट को शटडाउन कर दिया गया था Manipur में। सरकार ने सबसे पहला कदम यही उठाया था कि इंटरनेट को शटडाउन कर दिया था। हालांकि ये सही नहीं है, क्योंकि इंटरनेट का शटडाउन होना, आप समझिए कि वहाँ का जितना भी जो है प्रोग्रेस हुआ है वो सब रुक जाना, ठप पड़ जाना, क्योंकि इंटरनेट के बिना आजकल तो कुछ भी नहीं है। हर कोई बिजनेस जो है वो इंटरनेट से होता है, पढ़ाई भी इंटरनेट के द्वारा की जा रही है, है ना। अगर मैं आपको बता पा रही हूँ तो इसके पीछे भी इंटरनेट ही है। तो इंटरनेट पूरे रूप से बंद हो जाना एक पर्टिकुलर राज्य में, आप सोचिए कितना ज़्यादा जो है एक तरीके से बैकवर्डनेस आ जाती है और जितना ज़्यादा छोटा राज्य होता है ना, उसको उतना ज़्यादा समय लगता है विकास होने में। और अगर एकदम से कोई चीज़ हो जाती है और फिर वो ठप पड़ जाता है, तो आप सोचिए कि वो बहुत ज़्यादा वो बैकवर्ड चला जाता है वो राज्य। तो ऐसा ही कुछ देखने को मिला। इंटरनेट शटडाउन होने के बाद जो है काफ़ी नुकसान हुआ, बट एक खतरनाक चीज़ ये है कि ये लड़ाई, ये वॉयलेंस अब रुकना तो छोड़िए, थमना तो छोड़िए, बढ़ता ही जा रहा है। 900 kuki के मिलिटेंट्स जो हैं वो myanmar से इलीगल इलीगल जो मिलिटेंट्स हैं वो भारत के अंदर घुस चुके हैं। अब आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर किस तरीके की प्लानिंग, प्लॉटिंग जो है वो फ़िलहाल के लिए की जा रही है, किस तरीके का ओवरऑल प्लानिंग जो है यहाँ पे की जा रही है, क्या जो है यहाँ पर किया जा रहा है। यानी कि एक बहुत बड़ा अटैक होने की आशंका जो है हाल फिलहाल वो बन वो जताई जा रही है और ये अटैक मिट्टी के लोगों पर किया जा सकता है। Manipur में इस समय स्थिति बेहद ज़्यादा गंभीर है। रेड अलर्ट पे इस वक्त Manipur है, High Alert जारी है और ऐसा इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने खुद कहा है। तो आप समझ सकते हैं कि जो पूरा सिचुएशन है किस हद तक और कितनी ज़्यादा गंभीर है। अब इसके चलते सरकार ने क्या कुछ कदम उठाए हैं, तो सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं, जो कि Manipur में तैनात हैं, तो सबसे पहले तो ये कि और ज़्यादा सिक्योरिटी फोर्सेस को Manipur में डिप्लॉय किया जाएगा, क्योंकि हालात इससे पहले बिगड़े उससे पहले हमें जो है सतर्क होना पड़ेगा, यानी कि हमारी सरकार को, सिक्योरिटी फोर्सेस को, सतर्क डिफेंस फोर्सेस को सतर्क होना पड़ेगा। तो और ज़्यादा डिप्लॉयमेंट जो है वो Manipur में होगा और साथ ही साथ जो आजू बाजू के क्षेत्र हैं, यानी कि पूरे नॉर्थ ईस्ट इंडिया में जो है वो किया जाएगा। अब इसी के साथ High Alert पे जो है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को भी रखा गया है, क्योंकि कभी भी जो है हालात बिगड़ने के चांसेस हैं। हालांकि इंटरनेट अभी भी शटडाउन है, इंटरनेट अभी भी बंद है, बट फिर भी जिस तरीके की यहाँ पे गतिविधियाँ चल रही हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैरानजनक है। तो अभी फ़िलहाल के लिए तो High Alert पे जो है वो Manipur भी है और दूसरा हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस भी हैं, क्योंकि जो इंटेलिजेंस फोर्सेस ने जो न्यूज़ साझा करी है, जो खबर साझा करी है, वो बेहद ज़्यादा चिंताजनक है। ठीक है, तो I hope situation ना बिगड़े और सिचुएशन सही हो जाए और uh, जो है जल्द से जल्द हालात सही हो जाएं, सभी लोग प्यार से, इत्मीनान से, मोहब्बत के साथ और कोलैबोरेशन के साथ, पीसफुली, भाईचारे के साथ एक साथ रहें। और इस वीडियो को इसी पॉजिटिव नोट पे हम लोग एंड कर देते हैं। Thank you so very much. Have a nice day. Bye bye. Take care. Good luck and God bless you.